हेलो फ्रेंग्स मुझे एक रिक्वेस्ट आई थी कि मैं आपको ये बताओं कि जो बाजुएं हैं वो रेडिमेट स्टाइल में कैसे कमीज के साथ जोड़ते हैं तो आज मैं वक्त को होई बता रही हूँ उसके लिए पहले हमें अपना गला त्यार करना है फ्रंट गला बैगला और शोल्डर्स को जोड़ लेना है उसके बाद हम जो ये हमारी बाजुएं हैं इसको हम राइट ये फ्रंट बाजु की काड़ को फ्रंट बाजु के साथ मिलाते हुए इसको राइट टू राइट मैच करके center से this is our center cut यहां से हम इसको ऐसे करके rotation में यहां से यहां तक इसको सिलेंगे ऐसा हम पहले दोनों बाजू में करेंगे front side में और उसके के बाद मैं next बताती हुँ इस प्रकार बाजू का कपड़ा कमीच की कपड़े के उपर रख करके इसको हम एंड तक इस प्रकार यह सिलाई लगाने के बाद हम इसको इस तरह दूसरी side लेके जाएंगे और यह वाला जो हमारा neck shoulder joint का कपड़ा है यह बिल्कुल ऐसे set होना चाहिए इसको ऐसे rotate नहीं होना चाहिए और इस तरफ से हम इसको start करेंगे और उसके बाद यह हमारा एक loop होता है जो हम under garments को tie up करने के लिए लगाते हैं इसको हम इस shoulder shoulder should sign up के ऊपर ऐसे रखतेंगे और इसको भी इसके सात्त सिल देंगे और यह बैक वाली जो हमारी shoulder है यह घह आई हम ऐसे ब्वाजु के सब्वाजु कर्णे reliable व्रोटें लगातें इसको प्रकार खुलीज हम यहाँ से यहाँ इस बाजु को ऐसे मिलाएंगे और हम अपने आम होल का निशान लगाएंगे आम होल है हमारी six and a half inch यह निशान लगा करके यह हमारी fitting की line है हम Czech 103 हम की निशान को is fitting point तक मिला देंगे ऐसे slant line में और इसके उपर यहां पर firmly stitch कर देंगे यहां से यहां तक और वापिस ले आएंगे इसी तरह दूसरी side भी हम यहां से यहां तक stitch करेंगे और वापिस ले आएंगे उसके बाद हम नीचे हमारी जितनी required length है उतना हम fold कर देंगे यह stitch करके और यह required length fold करके मैं chart mode ने आपको को बताते हैं रिक्वाइट लेंथ मोडने के बाद हम अपना घेर का नाप लेते हैं और घेर के नाप से जितना फालतू होता है आधा इधर आधा इधर फालतू छोड़ करके यह दो निशान लगाते हैं जैसे इनका घेर है 22.5 तो यह बीच में हमारा 22.5 है और 2 इंच इधर ह अब इस निशान से हम इस साइड आपोजिट साइड भी यह निशान लगा लेंगे और इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे देखेगा यहां से यहां और ऐसे इस निशान तक इसको ऐसे फोल्ड करके हम यहां तक इसकी सिलाई लगाएंगे अब यह सिलाई लगाते हुए मैं आप कची सिलाई लगाने के बाद इसको हैं स्टिच करके जो है ये सिलाई को हम उध्रेड़ देते हैं इसको ऐसे फोल्ड करके यहां तक स्ट्रेट लगाएंगे यहां तक हमारे चाक देड़ हुए हैं यहां तक यह लगाने के बाद मैं मोड़ना बताती हूं चाक के end यहां तक आने के बाद हम इसको ऐसे इधर फोल्ड करेंगे और इसको यह दूसरी साइड वाला चाक है इसको भी ऐसे अंदर करके इसके ऐसे सेट करेंगे यहां पर और इसको इधर से यहां तक सिलाई लगाएंगे ऐसे रोकने के बाद वापिस हम ऐसे डाउनवर्ड में फोल्ड करेंगे और इसको ऐसे मोड़ते हुए सेट करके ऐसे फोल्ड करते हुए हम नीचे तक इसकी सिलाई लगादेंगे और इस प्रकार हम ये दोनों साइड लगाते हैं यहां तक नीचे तक ऐसे मोड़ करके ये ऐसे इसकी यहां तक सिलाई लगा देते हैं और ये हो जाता है हमारा कमीज तयार नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक नई कटिंग या एक नई सिचिंग आसान तरीके से समझाओं की धन्यवाद